हेलो फ्रेंड्स, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं सर्वेश्वर फूड लिमिटेड पे। फ्रेंड्स, स्टॉक में काफ़ी दिन से आपको साइड वे ट्रेंड देखने को मिल रहा है। अब आपके मन में डाउट है क्या भाई अप साइड जाएगा ये ब्रेकआउट करके इसका, या फिर ये डाउन साइड आएगा इसका ब्रेकडाउन करके? पूरी डिटेल से जानेंगे और आपको ये video कंप्लीट देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि स्टॉक में कैसा मूवमेंट देखने को मिलने वाला है। और स्टॉक की आ गई है एक अपडेट। अपडेट क्या है और इस अपडेट से इस स्टॉक पे आपको पॉजिटिव इंपैक्ट देखने को मिलेगा या फिर नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिलेगा, ये तो देखो video आप पूरी देख लोगे तभी आपको पता चलेगा। वैसे फिलहाल हम बता देते हैं इसका जो करंट प्राइस है वो 7.25 का है और अपडेट पे चलते हैं और फिर हम बात करते हैं कि इसमें कैसा मूवमेंट देखने को मिलेगा। फिलहाल हम अपडेट पे आ गए हैं और अपडेट की डेट भी आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे 31 जैन 2024 की ये अपडेट है, मतलब आज की ये अपडेट है। यहाँ पे बताया गया है जो सर्वेश्वर फूड लिमिटेड है उसने अपने दो एस एफ एल बना दिए हैं। यहाँ पे एक बार मैं आपको सब्जेक्ट में आपको पढ़ के दिखा देती हूँ। Sarveshwar food limited set up two more S F L chaupals in Kulgam and Doda from procuring wellness rajma, apple, blackberry, kala jeera and others authentic Himalayan delights direct from farmer. तो यहाँ पे बताया गया कि इन्होंने दो जो एस एफ एल चौपाल्स है वो बना दी गई हैं, जिससे कि ये डायरेक्ट जो किसान हैं उनसे जैसे अखरोट, राजमा, एप्पल, काला जीरी ये परचेज कर सकते हैं। अब आगे अपडेट में क्या बताया गया है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। तो यहाँ पे बताया गया है कि देखो पहले क्या था, जो बीच के मीडिएटर होते हैं वो कमीशन खाते थे, क्योंकि अब इन्होंने ये दो चौपाल और बना दिए। वैसे तो इनके पास बारह चौपाल्स हैं और यहाँ पे जो जम्मू और कश्मीर में है वो अलग-अलग जगह पे और भी चौपाल हैं। जम्मू में सेवन है और कश्मीर में फाइव है। ये जो चौपाल हैं इसका मतलब फ़ायदा क्या है अब मैं आपको ये बता देती हूँ। ये दो रीजन की वजह से बनाई गई हैं। फर्स्ट ऑफ तो है कि ये जो खर्चे आ जाते हैं अनावश्यक, अनावश्यक खर्चे क्या होते हैं, जैसे किसान होते हैं और यहाँ पे कंपनी होती है, कंपनी डायरेक्ट किसानों से बाई कर पाएगी इन चौपालों के थ्रू, और बीच के जो मीडिएटर होते थे जो कमीशन खाते थे उनको ख़त्म कर दिया गया है, जिससे कि अनावश्यक खर्चे बच गए हैं। और जो टाइम लगता था, क्योंकि पहले किसान के पास रहती फिर मीडिएटर के पास आती चीज़ें फिर कंपनी के पास जाती थी, तो इसे ख़त्म करके टाइम का भी इन्होंने बचत कर लिया। और सेकेंड रीजन क्या रहा है कि ये जो काम करेंगे ना, ये यहाँ के स्थानीय लोग ही इसमें काम करेंगे, जिससे कि ये इन किसानों से जो जब खेती की शुरुआत होगी उसी टाइम पे इनसे जुड़ जाएंगे और इन्हें जो सलाह देनी होती है कि आप किस टाइम पे खेती में क्या डालना है, क्या करना है, और भी ऐसी चीज़ें और नॉलेज इन्हें देते रहेंगे, जिससे कि किसानों को भी फ़ायदा होगा और कंपनी को भी फ़ायदा होगा। अपडेट तो काफ़ी पॉजिटिव है, स्टॉक में पॉजिटिविटी देखने को मिल सकती है। अब चलते हैं फिर से चार्ट पे।
यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो जोन है, जब इसका ब्रेकआउट होगा या ब्रेकडाउन होगा तभी आपको अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। पॉजिटिविटी तो आपको देखने को मिलेगी स्टॉक में, और जो टारगेट रहने वाला है 7.60 का यहाँ पे रहने वाला है, और जो सपोर्ट है वो 6.50 का है। अगर इसका ब्रेकआउट होता है तो ये 5.5 तक पहुंचने को मतलब वहां तक चली जाएगी और अप साइड और भी अच्छा मूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है। बट फ्रेंड्स, ये video only for education purpose से थी, मैं किसी को पर्सनली रिकमेंड नहीं करती हूँ कि आप बाई करो, सेल करो या होल्ड करो। कुछ भी करने से पहले खुद की एनालाइज जरूर कर लेना और अपने सलाहकार से सलाह जरूर ले लेना। ये video only for education purpose से थी। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।